Hello friends, welcome back my channel. Good morning, कैसे हो आप सभी? मेरे चैनल में आपका स्वागत है। और आज है 11 सितंबर और यहाँ सुबह का टाइम है, कोई 10-11 बज रहे होंगे। तो मैंने यहाँ बेडशीट वगैरह ही चेंज कर दी थी आज, इस वाले बेड की भी और अपने अंदर वाले रूम की भी, इसकी भी, दोनों की बेडशीट चेंज कर दी थी। देखिए, क्योंकि धुलनी थी, धोऊँगी तो आज नहीं क्योंकि मौसम ख़राब है। और यहाँ ये उतार के मैंने भी रखी थी बेडशीट, वही गंदी नीचे पड़ी है। और फिर उसके बाद मैं कोई वीडियो नहीं बना पाई थी गाइस। फिर ये शाम का टाइम है, ये आए थे ऑफिस से, तो बच्चों के लिए ये एप्पल लेते हुए आए थे। तो मैंने यहाँ वॉश वगैरह करके रख दिए हैं एप्पल अच्छे से, बाद में दूँगी इन लोग को खाने को, फिर भी मैं कल खाने दूँगी, अभी नहीं देती। और मैं यहाँ शाम को बना रही थी नाश्ता। यहाँ मैंने उबाले थे आलू, ये इमली का पानी और वो इमली का गूदा सा था, ये प्याज काट ली थी और ये जीरा भून के पीस लिया था मैंने, नमक, आमचूर पाउडर, थोड़ी लाल मिर्च, काला नमक, सादा नमक, यहाँ सब था। और ये मकई पोहा है, वही मैंने उसको फ्राई करके भी रख लिया था। तो हमारे यहाँ उसमें होते हैं ना गोलगप्पे, गोलगप्पे से भी बनाते हैं, पर यहाँ मेरे पास गोलगप्पे नहीं थे, मकई पोहा था, तो मैं इसी से आज बनाने वाली थी। और कलकत्ते में तो इसको बोलते हैं चुड़मुड़। तो यहाँ मैं काट रही थी आलू। यहाँ आप इसमें ना बहुत सारे मसाले मिला सकते हो, जैसे भुन धनिया भून के वगैरह वो भी डाल सकते हो, हरा धनिया डाल सकते हो। और चने बना गलाना मैं भूल गई थी तो वो नहीं डाले थे, तो मैंने कहा चलो ऐसे ही बना लेते हैं शाम की चाट, आज मन कर गया था खाने का मेरा। इसमें अपनी वो वगैरह भी मिला सकते हो। तो यहाँ मैं इमली का पानी ये सब मिला के नमक मिर्च, मतलब लाल मिर्च, हरी मिर्च नहीं डाली थी बच्चों की वजह से मैंने। और पहले मैं बिना प्याज डाले बच्चों के लिए निकाल दूँगी, उसके बाद हमने अपने लिए सॉरी प्याज व्याज डाल ली थी यहाँ पर। और यहाँ पे बनके तैयार है। लीजिए मेरी चाट आ जाइए, आप लोग भी खा लीजिए, सच में बहुत टेस्टी लगती है। इसको गोलगप्पे में जो आलू भरते हैं उसमें भी मिला के खाइए, बहुत अच्छी लगती है गाइस। तो ये है अब रात का टाइम। यहाँ पे बना रही थी आज मैं <clears throat> सब्जी बेसन की कतरी। हम लोगों में तो कतरी बोलते हैं बेसन की, आप लोगों में क्या बोलते हैं बताइएगा मुझे। बहुत सी जगह शायद गट्टे की सब्जी भी बोलते हैं। तो यहाँ मैंने बेसन में लाल मिर्च, नमक, हींग और कसूरी मेथी मिला के गूंद लिया था और इनको बेल के कढ़ाई में गर्म पानी भी रख दिया था, वो भी हो गया था। इनको तेल लगाकर यहाँ पर मैं बेल लूँगी और इसमें डाल दूँगी ताकि ये उबल जाएंगी अच्छे से। तो यहाँ देखिए इनमें उबाल भी आ गया था मेरा, अच्छे से उबल गई थी। इसको मैं ढाँक दूँगी, थोड़ा देर और पकने दूँगी, थोड़े अच्छे से इनका कच्चापन निकल जाए तब तक मैं यहाँ काट ले रही हूँ प्याज वगैरह। प्याज टमाटर ये सब मैं छील के धो के अच्छे से वॉश, वैसे धुल के ही सब रखती हूँ, पर फिर भी और बनाने के टाइम पे धुल लेती हूँ, पीस लूँगी, मिक्सर में ग्राइंड कर लूँगी, ताकि फिर आ जाती है ना उसमें वैसी प्याज तो बच्चे खाना नहीं, खाना भी नहीं मांगते, निकाल निकाल के फेंकते हैं। मेरे बड़े बेटे को ये सब्ज़ी बहुत पसंद है। और यहाँ पड़े थे शाम के वही नाश्ते के बर्तन, तो मैंने कहा पहले सब्ज़ी बना लेती हूँ, उसके बाद बर्तन करूँगी। यहाँ देखिए ये भी हो, हो गई थी मेरी, उबल गई थी, तो इनको मैं यहाँ पे अब निकाल लूँगी। और निकालने के बाद मैं ये भी थोड़ी सी हल्की सी ठंडी हो जाएंगी तो इनको कट कर लूँगी।
और ये जो पानी है ना, ये फेंकूँगी नहीं। ये पानी मैं जब इसको जब सब्ज़ी को मसाले में कस दूँगी, उसके बाद इसी में दे दूँगी तो अच्छी थोड़ी मतलब थिक हो जाती है ग्रेवी इससे। और इसमें जितनी आप ग्रेवी रखना चाहो उतनी अपने मन मुताबिक रख सकते हो। तो यहाँ मैंने ये कट कर ली थी सारी और तेल में डाल के यहाँ इनको कर लूँगी थोड़ा सा फ्राई में, ताकि मतलब फ्राई करने से अच्छी रहती है, फिर वो टूटती नहीं है। तो देखिए कितने अच्छे से ये यहाँ पर फ्राई हो गई थी मेरी। तो यहाँ मैं निकाल लूँगी इनको फ्राई करने के बाद में। और फिर उसमें तेल डाल के इसको यहीं मसाला कस के इसमें भी इसको डाल दूँगी। तो यहाँ मैंने तेल डाल दिया था, जीरा हींग छोड़ दिए थे और मैंने प्याज, टमाटर, हरी मिर्च इसमें जो पीसा था वो भी इसमें डाल दिया था मैंने। तो इसको दो मिनट तक मैं थोड़ा पकने दूँगी, तेल में भुन जाएगा, थोड़ा कस जाएगा। उसके बाद मैंने यहाँ नमक और बाकी के सूखे मसाले, जीरा, गोलकी, हल्दी हल्दी मैंने कम डाली थी क्योंकि बेसन में भी डाली थी तो और लाल मिर्च ये सब डाल दिया था। और मेरे पास मसालदानी नहीं है गाइस, इसीलिए मैं काली मिर्च, जीरा, धनिया सब एक जगह पीस के एक ही डब्बे में मिक्स करके रख देती हूँ। और थोड़ा सा डाल दिया था यहाँ मैंने पानी इसमें ताकि मसाला कस जाएगा मेरा। तो देखिए यहाँ मैंने सब कुछ डाल के मसाला मेरा हो ही चुका था और ये रखा है वो वाला पानी कढ़ाई का निकाल लिया था मैंने। तो यहाँ मेरा मसाला कस चुका था। फिर मैंने डाल दी इसमें ये कतरी भी और बस मसाले में इसको दो मिनट कसने के बाद मैंने डाल दिया था इसमें पानी। पानी आप और भी डाल सकते हो, ये नहीं कि उसी के ही बचा हुआ डालो। तो हम पानी जैसे आप ग्रेवी रखना चाहो वैसे पानी डाल सकते हो, पर मुझे ज़्यादा पानी अच्छा नहीं लगता। ढक दी थी बस। इसके बाद यहाँ बन गई थी मेरी सब्ज़ी उबाल, उसमें दो तीन उबाल आ जाए सब्ज़ी बन जाती है। कितनी प्यारी लग रही है ना, कितनी अच्छी और टेस्ट भी इसका बहुत अच्छा लगता है। इसमें ना आप दही मिला के भी बेसन को भून सकते हो, तब और भी ज़्यादा टेस्ट आता है। दही मेरे पास थी नहीं और मेरे बच्चों की नटखट वाली बातें सुनिए यहाँ पर आप लोग।
रुक जा अभी अब।
मम्मी मैं छोटे से क्यूट है।
हम्म हाँ अभी आप बुढ़े हो गए क्या?
बुढ़ा तो तब होता जब डंडा होता है।
<laughs> क्या होता है? फिर से बोल फिर से बोल।
जब जब डंडा होता है तब तो बुढ़ा होता है।
तब डंडा होता तब बुढ़ा होते हैं। बताओ।
मतलब कि मतलब कि ये अ, बेटा ना
कैसे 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 ऋषभ कैसे?
ये बेटा
ऐसे ऐसे ऐसे।
कैसे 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 कैसे?
ऐसे ऐसे करते हैं डंडा रखकर टोपले
कैसे?
फिर ऐसे बैठते डंडा को ऐसे करके पकड़।
कैसे करके?
ऐसे जाता डंडा फिर फिर ऐसे बैठ जाते हैं।
अच्छा और क्या खा रहे हो? क्या खा रहे हो?
चमन क्रासी क्रास।
चवन क्या? क्रास कि चवन प्रास?
अच्छा अच्छा अच्छा।
चव, ये चवन प्रास को चवन क्रास बोलता है।
चलो बाय करो सबको।
बाय गुड नाइट सब खुश रहिएगा।
बाय सब ठीक।
Hello friends, very very good morning. और कैसे हो आप सभी? I hope आप सब अच्छे होंगे। और अब है नेक्स्ट मॉर्निंग और ये वीडियो मैंने कल शुरू किया था। जैसा कि कल थी, कल कितनी तारीख थी? कल थी ग्यारह तारीख, ग्यारह सितंबर। तो मैंने ये कल वीडियो शुरू किया था और मैंने जैसा कि आप लोग को बताया कि जिस दिन मेरे बेटे का मतलब डांस रहता है उस दिन मैं अपना वीडियो अपलोड नहीं कर पाती हूँ। तो मैं ना इसका एंड भी नहीं कर पाई और वीडियो भी नहीं अपलोड कर पाई। तो मैं एंड क्यों नहीं कर पाई मैं बताती हूँ। इसलिए नहीं कर पाई कि मैंने रात को आ, रात को ना सब्ज़ी बनाई थी उसकी, अरे इसकी क्या बोलते हैं हम लोगों में तो कतरी बोलते हैं बेसन की, पर बहुत सी जगह शायद गट्टे की सब्ज़ी भी बोलते हैं राजस्थान की तरफ, मैंने ऐसा सुना, पर हम लोग कतरी बोलते हैं बेसन की। तो वो सब्ज़ी बनाई थी, वो मैंने आप लोग के साथ शेयर की उसकी रेसिपी। और फिर मेरी कल थोड़ी तबीयत भी ठीक नहीं थी तो मैं कल प्रॉपर ठीक से ब्लॉग मतलब वीडियो बना भी नहीं पाई। कल मेरी ना इसमें कमर में बहुत मतलब पेन हो रहा था, बहुत दर्द हो रहा था कमर में और सिलाई में, मतलब आगे जो मेरी मतलब पेट, मेरे मेरे पेट पे जो सिलाई है मेरे, क्योंकि मेरे दोनों बच्चे सीजर से हुए थे, सीजरिंग से ऑपरेशन से दोनों ही बच्चे, तो कभी-कभी ना जैसे कहीं ठंडा मौसम हो या ज़्यादा भारी भारी मैं काम कर लूँ तो उसकी वजह से मेरे दर्द हो जाता है सिलाई में। तो मेरे कल वही हो रहा था, सिलाई में भी काफ़ी दर्द था, मेरे तबीयत भी मेरी ठीक नहीं थी, पर फिर भी मैंने वीडियो बनाया, जितना भी बना मैंने बनाया, सब्जी वब्जी की रेसिपी मैंने शेयर की। और उसके बाद मैं फिर खाना बनाने के बाद मैंने इन तीनों को खाना दे दिया था, मैंने नहीं खाया था, मैं लेट गई थी, इतना पेन हो रहा था मुझे, बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा था। तो और मैं दवाई खाना मुझे अच्छा नहीं लगता कि मैं बार बार दर्द की दवाई खाऊं ये खाऊं, जब हद से ही ज़्यादा हो जाता है तभी मजबूरी में दवाई लेनी पड़ती है, वरना मैं नहीं लेती कोई दवाई ववाई, मुझे अच्छा नहीं लगता। और फिर दूसरी बात, फिर मैंने मैंने कल और ऐसे यही करते करते रात को साढ़े दस बज गए थे, तो इच्छा भी नहीं हो रही थी खाने की, जब प्रॉब्लम शरीर में कोई तकलीफ़ होती है तो खाने पीने का एकदम मन नहीं करता है। तो साढ़े दस बज गए थे, तो फिर मेरे हस्बैंड पीछे पड़ने लगे, बोले नहीं थोड़ा बहुत कुछ खा लो। तो मैं खाना लेके भी बैठी, तो बस मैंने आधी या आधी एक रोटी ऐसे खाई थी, अच्छी नहीं लग रही थी। खा के फिर हम मतलब बैठे ही हुए थे ऐसे ही, तो पता नहीं यार गाइस दो दिन से पता नहीं क्या हो रहा है, ये दो दिन से ऐसा हो रहा है कि हम लोग जैसे रात दिन में कुछ नहीं दिखता, रात में क्या है, रात में जैसी साढ़े दस या ग्यारह बजते हैं, तो परसों भी यही चीज़ हुई थी। परसों मैंने आप लोग के साथ न शेयर नहीं करती, परसों एक बोलते हैं चमगादड़, वो पता नहीं कहाँ से घुस गई है, क्योंकि मेरी किचन की खिड़की में भी जाली तो नहीं है, नहीं बोलूँगी, मेरा दुपट्टा था वो मैंने लगा के रखा है। और हॉल की खिड़की में भी मेरा एक नेट का दुपट्टा था वो मैंने लगा के रखा था। यहाँ पे रूम में भी लगा के रखा था, फ़िलहाल रूम का मैंने खोल दिया है क्योंकि मच्छर और छोटे छोटे कीड़े बहुत आते थे, इसकी वजह से खिड़की नहीं खोल पाते थे हम। बारिश का मौसम था, पर पता नहीं वो कहाँ से घुसी, परसों भी घुसी, परसों भी उसने परेशान किया रात को हमको, कितनी निकालने की कोशिश हमने की, वो पता नहीं किधर फिर गायब हो गई, किधर छुप गई, हमको पता ही नहीं चला। हमको लगा शायद वो निकल गई, जहाँ से आई थी उधर से निकल गई। फिर कल सारा दिन ठीक ठाक, शाम को सब ठीक ठाक, कोई प्रॉब्लम नहीं। फिर बस वही रात को साढ़े दस, पौने ग्यारह बजे करीब हम लोग बैठे सब न सोने की तैयारी कर रहे थे, बच्चे टीवी देख रहे थे। जैसी मैं रूम में आई हूँ उसके बाद फिर वो दिखाई दी घर में, मतलब निकलती। कल भी सा मतलब रात को बारह एक बजे तक हमको परेशान किया, सो नहीं पाए हम रात को बारह एक बजे तक। तो उसको निकालने की कोशिश में कल भी मतलब घूमती रही, उसको हमने मेन डोर भी खोल दिया, इसलिए खिड़कियाँ भी सारी खोल दी थी हमने कि वो निकल जाए, पर वो नहीं निकली। और मेरे दिमाग से बिल्कुल भी <laughs> क्योंकि मैं बच्चे इतने डर गए थे कि हम तो रूम में बंद हो गए, वही बेचारे निकाल लेते मेरे हस्बैंड। मुझे तो बहुत डर लगता है इन सब चीज़ों से, तो वीडियो मैं बना नहीं पाई उसका। और रात को बारह एक ऐसे ही बज गया गाइस उसको निकालने में। वो घूमती रही घूमती, पर वो निकलने ही नहीं मांग रही, निकली नहीं। अभी भी कि, मतलब किचन में कहीं छुप गई, अब पता नहीं वो किधर छुप गई है। मेरे हस्बैंड ने सारा सुबह किचन विचन सब देख लिया, किधर छुपी है कुछ पता नहीं चल रहा। उसके चलते में मेरे दो कंच के गिलास भी टूट गए जो मैंने मतलब वहाँ सजे हुए थे, सजाए थे, वो भी टूट गए। सुबह सुबह मुझे बड़ा ख़राब लगा ऐसे कि पता नहीं क्या हो रहा है ये। तो देखते हैं, अभी भी वो कहीं छुपी पड़ी है किचन में भी ना, मैं डर डर के जा रही हूँ, इसीलिए आज मेरे सारे काम लेट हो रहे हैं। मैं सुबह उठी, फिर उनको तो ऑफिस जाना ही था ज़रूरी, उनके लिए मैंने टिफ़िन विफिन जैसे भी बनाया करके डरते डरते, अभी भी जब भी जा रही हूँ डरते डरते जा रही हूँ। वैसे वो बोल के गए कि दिन में तो वो निकलती है नहीं किधर भी हो, अब वो शाम को आके ही देखेंगे कि किधर है किधर नहीं है, पता नहीं यार वो निकल जा, आज तो उसको निकालना ही है कैसे भी करके। मेरे बस का तो है नहीं, मैं तो निकालूंगी नहीं, वरना मैं किचन में काम के लिए भी मैं देर जा रही हूँ तो छुप छुप के, मतलब डर डर के जा रही हूँ, छुप छुप के क्या धीरे धीरे, और काम के लिए भी मेरा लेट हो गया है। वैसे सुबह सारा काम हो गया था, मैंने उनके सामने सारा अधिकतर काम ख़त्म कर लिया था, झाड़ू वाड़ू पोंछा वोछा सब कुछ हो गया था मेरा। मैंने उनको टिफ़िन भी दे दी थी बना के। आज मैंने जा रोटियां ही सुबह बना ली जल्दी कि बाद में लंच का कोई झंझट ना हो, और जो सब्ज़ी रात बनाई थी वही रखी हुई है, हम तीन जने हैं उसमें ही हो जाएगा। शाम को देखती हूँ क्या बनेगा क्या नहीं। तो और बर्तन बर्तन भी मैंने इसलिए जल्दी जल्दी सुबह ही सारे मल दिए थे। बस अभी जो बच्चों ने लंच किया है, वो सॉरी लंच नहीं, जो मतलब नाश्ता किया है उसी के बर्तन हैं तो वही पड़े हुए हैं और मेरे कपड़े हैं। कल बारिश हुई थी, कल धुले नहीं थे कपड़े। कपड़े हैं थोड़े बहुत, बेडशीट वगैरह जो चेंज करी थी वो भी हैं तो देखती हूँ आज बादल तो अभी भी हो रहे हैं, पर कभी धूप निकल रही है, कभी बादल हो रहे हैं, ऐसा मौसम हो रहा है तो देखती हूँ धोके डाल ही दी हूँ, हवा तो लगी जाएगी, कम से कम सूख जाएँगे, देखती हूँ। बारिश शायद नहीं होगी और होगी भी तो शायद शाम के टाइम होगी। तो कपड़े मुझे धुलने हैं, वो कपड़े धोऊँगी। तो लेट भी बहुत हो गया है आज उसके चक्कर में काम के लिए, क्योंकि रात को नींद ही नहीं हुई और फिर हम लोग रूम का भी दरवाज़ा बंद करके फिर तब सोए थे और फिर भी नींद नहीं आ रही थी क्योंकि बच्चे वगैरह उठे रात में टॉयलेट वगैरह के लिए तो वो ऐसे घूम ही रही थी तो नींद ठीक से हुई नहीं है। और मैंने सोचा चलिए फिर इस वीडियो का जितना भी बना है, जैसे भी बना है तो इस वीडियो का यहीं कर देती हूँ मैं एंड, मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तो बस वही है, अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो आप लोगों को तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है। और गाइस प्लीज़ फुल वॉच दिया करिए, मैं आपसे बहुत रिक्वेस्ट कर रही हूँ बार बार फुल वॉच दिया करिए मुझे प्लीज़। और कमेंट करके मुझे बताइएगा ज़रूर कि मेरा वीडियो आप लोग को कैसा लगा। तो चलिए करते हैं इसी के साथ इस वीडियो को यहाँ पर एंड, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, ख्याल रखिएगा अपना, बाय, सी यू.